हाई गाई वेलकम टो मैं चैनल ब्यूटी स्किल्स मैं इस रिया आज मैं आप लोगों के साथ है नाज शुषन 24 का गोल फेशल किट का रिव्यू शेयर करने वाली हूँ सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके पैकेजिंग की तो यह कुछ इस तरीके के गोल्डन से पैकेजिंग में आती है जो कि बहुत ही यादा ब्यूटिफुल और लग्जूरियस सा फीलिंग दे रहा है अगर आप इसके पैकेजिंग पर देखो गें तो आपको एकेजिंग की गई है जैसे कि क्या कुं कुं से प्र्रडक्ट तक का यूज इसमें कौन-कौन से इंग्रीटिंस उसकी गए हैं इसका मैनेफ्याक्टिरिंग डेक्र टेक्या हैं एक्सपारी डेक्ट है हर चीछ के बारे में इसमें क्लियरली मेंसें इसे किस तरीके से यूज करना सब कुछ बहुत अच्छे से मेंसें की गई है तो मैं आपको एक बार जली एली से रीट करके सुना देती हूँ ताकि आपके लिए थोड़ा एजी हो जाए सो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं कि यह क्या क्लेम करता है कि यह आपके फेस को प्यॉरिफाइ करता है इसकि यह क्या करता है आपके स्कीन को यूथ फुल बनानाता हैं आपके फेस पे एक golden glow दे करके जाता आप बात क्लेयत से इसे में कॉन-कॉन से प्रोड nonprofit का यूज किया गया इसमें Regel & Clean Cream & Products सारे प्रोडक्ट्स के नीचे clearly mention है कि उसमें कौन-कौन से ingredients का use किया गया है यह क्या-क्या work करता है अगर आप इसके tubes को देखोगे तो इसके tubes के पीछे भी clearly सारी information दी गई है जो कि इसके packaging के ऊपर दी गई है जैसा कि इसके packaging पे clearly mention है कि यह 1-2021 को manufacture हुआ था and expiry dated 12-2022 यानि कि आप इसे 2 साल तक अराम से रख करके use कर सकते हो दो साल के आपको self life मिल जाएगी and अगर इसकी price की बात की जाए तो यह 1,010 रुपीस का है so guys अगर आपको यह product पसंद आया and अगर आप इसे purchase करना चाते हो तो आप इसे online www.sanas.in से purchase कर सकते हो and आप इसे local market में किसी भी cosmetic के दुकान से purchase कर सकते हो यह हर जगा easily available होता है so चलिए अब देख लेते हैं step by step किस तरीके से अपने face पे apply करना है so guys इस facial का सबसे पहला step है scrubbing so अगर से नाज उचरन के scrub की बात के जा तो यह कुछ इस तरीके के thick gel like consistency में आता है orange color के and इसके अंदर छोटे-छोटे scrubbing particles है जो कि आपके face को बहुत अच्छे से scrub कर देता है आपको क्या करना है अपने face को normal पानी के help से गीला करना है and then scrub को अपने हाथों में लेकर अपने face पे हलके हाथों से circular motion में apply करना है 2-3 मिन्ट scrub हो जाने के बाद आपको अपने face को normal water के help से clean कर लेना है आप चाहो तो भींगे हुए cotton के कपरे से भी अपने face को post सकते हो so यह हो जाता है आपका पहला step complete so guys इस scrub को use करने के बाद आपको instantly difference देखने को मिलता है आपके face में जितने भी गंदेगी है white heads है black heads है dead skin cells है सब निकल जाता है and आपका face instantly clean and clear हो जाता है अब बारी आती है second step की जो कि यह skin tonic so guys सैनाज उशन का जो यह skin tonic है यह कुछ red color के liquid consistency में आता है and also यह spray bottle में आता है जिसके वज़े से use करना बहुत ही जादा easy हो जाता है आपको क्या करना simply से अपने पूरे face पे spray कर लेना है then अपने हाथों से इसे dab dab करके अपने skin के अंदर ले जाना है आपको 2-3 minute wait करना है ताकि यह liquid है यह आपके skin में अच्छे से penetrate हो सके अंदर तक जा सके and 2-3 minute के बाद आपको 3rd step में जाना है so guys अगर सहना शुषन के massaging cream की बात की जाए तो यह बहुत ही creamy texture का है and यह बहुत ही अराम से आपके skin के अंदर absorb हो जाता है आपको थोड़ा सा amount लेना है अपने face पे apply करना है और हलके हाथों से circular motion में उसको massage करते रहना है जब तक कि आपके skin में completely absorbed नहीं हो जाता एक बार यह आपके skin में completely absorbed हो जाएगा उसके बाद आपको next step में जाना है जो कि यह massaging gel so guys यह साना शुषन का जो gel है यह बहुत ही beautiful देखने में लगता है यह बिल्कुल transparent टिकता है और यह gel like consistency का जिसमें आपको छोटे छोटे गोल्ड के particles भी दिखेंगे so guys यह जो gel है इसको आपको simply अपने face पे apply करना है हलके हाथों से massage करना है जब तक यह absorb ना हो जाए similarly जैसे आपने massage cream को किया था एक बार यह gel आपके skin में absorb हो जाएगा उसके बारी आती है last step की जो कि यह face mask so guys सैना शुषन का जो यह face mask है आप देख सकतो यह बहुत ही जादा thin gel like consistency का है इसमें थोड़ा सा orange color का hint है और चोटे चोटे गोल्ट के particles आपको देखने को मिलेंगे इसे क्या करना है आपको simply अपने face पे apply करना है पूरे face में evenly आपको इसे apply करना है आपको 15 मिनिट के लिए छोड़ देना है 15 मिनिट के बाद आपको अपने face को नॉर्मल वाटर के हल्फ से clean कर लेंगे so guys 15 मिनिट के बाद आप देख सकतो मेरा face mask बहुत अच्छे से dry हो चुका है अब आपको इसे normal water के हल्फ से clean कर लेना है and then उसके बाद आपको cotton के कपरे के हल्फ से tap-tap करके अपने face को dry कर लेना है so guys difference आपके सामने है आप पहले हैं अभी में difference देख सकतो मेरा face पहले से बहुत ज्यादा clean और fresh लग रहा है also मेरी जो skin है वो काफी ज्यादा smooth लग रही है and पहले से ज्यादा मेरी skin glowing भी लग रही है so अगर आपको यह facial बाई करना है तो आप इसे www.sanas.in से बाई कर सकतो या फिर आपको यह local market में भी easily मिल जाएगा झाल झाल